तो एक बड़ी खबर आ रही है बिहार दरोगा चौबीस पद के लिए। जितने छात्र इंतजार में थे कि पटना हाईकोर्ट अपना स्टे हटाए और उनकी ज्वाइनिंग उनकी की जाए, तो अच्छी खबर है। यहाँ पे अच्छी खबर है, पटना हाईकोर्ट ने अपना स्टे हटा लिया है आपकी इस बहाली की प्रक्रिया से। और उनके लिए भी अच्छी खबर है जो कि बाईस पद के लिए फॉर्म भरे हैं और पीटी का एग्जाम दे चुके हैं। जल्द ही रिजल्ट आपका आने वाला है और आप भी मेंस की तैयारी में अब लग जाइएगा। देखिए, पहले तो हम बात कर लेते हैं चौबीस दरोगा बहाली के पदों के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि जो आ, फाइनल जो मेरिट लिस्ट का कट ऑफ जारी किया गया था आयोग के द्वारा, वो पचहत्तर दशमलव आठ करके जारी किया गया था। अब इसके बाद यहाँ पे इस कट ऑफ को घटा के पचहत्तर कर दिया गया, यानी कि पॉइंट एट का जो मामला था उसको देखते हुए यहाँ जब घटाया गया तो दो सौ अड़सठ अभ्यर्थी जो है उठकर चले गए पटना हाईकोर्ट। केस किया उन्होंने, यहाँ पे मामला पे केस हुआ तो भाई यहाँ पे संज्ञान में लिया गया इस चीज को। तो हमारे जो पटना हाईकोर्ट के जज ने यहाँ पे एक एकल पीठ बैठाई और उसमें इस बहाली की प्रक्रिया पे स्टे लगा दिया। मामला यहाँ पे सामने निकलता हुआ नजर आ रहा है, जिसमें कि आपको मैं बताना चाहूंगा शुरू से ही, बिहार पुलिस में चौबीस सौ छियालीस पद पर दरोगा, सर्जेंट और सहायक जेल अधीक्षक की नियुक्ति की मामले में तमाम पेंच अब सुलझ चुके हैं। मेरिट लिस्ट से जुड़ा हुआ जो मामला था पटना हाईकोर्ट पहुंचा था, तो उस पर फैसले सामने आ, आ गया है। अदालत ने शिकायत पक्ष, जो भी दो सौ अड़सठ अभ्यर्थी थे, वो शिकायत पक्ष के द्वारा दायर याचिका की गई थी उनकी, उसको खारिज कर दिया है। चूंकि जिसके बाद चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति का रास्ता अब बिल्कुल साफ हो चुका है। तो जितने भी चयनित अभ्यर्थी हैं, मतलब चौबीस सौ छियालीस के लिए, उनका अब रास्ता साफ हो चुका है। लेकिन उन दो सौ अड़सठ का क्या? बिल्कुल, तो यहाँ पे मंगलवार को जस्टिस पीबी बजंथरी ने एकल पीठ में सुधीर कुमार गुप्ता और अन्य की ओर से जो दायर याचिका पर वर्चुअल रूप से एक सुनवाई की है। इस दौरान यहाँ पर अदालत ने याचिका को खारिज कर दिया है और इसके पहले कोर्ट ने विगत 1 दिसंबर 2021 को अपने आदेश में कहा था कि यदि चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी नहीं किया गया है तो सुनवाई की अगली तिथि 3 जनवरी 2022 तक होने वाली है, इसे जारी नहीं किया जाए तब तक के लिए। तो ये सुनवाई हुई आज 4 जनवरी को और ये वर्चुअली हुई। इसके साथ ही कोर्ट ने आयोग को जवाबी हल्फनामा दाखिल करके यहाँ पे अपडेट दिया। इस अपडेट में बताया गया दोस्तों कि बिहार पुलिस जो चौबीस सौ छियालीस दरोगा जो सार्जेंट और सहायक जेल अधीक्षक की बहाली थी, उसमें चयनित अभ्यर्थियों का परिणाम 17 जून 2021 को आयोग ने जारी किया था। इसमें दो सौ अड़सठ अभ्यर्थी ने कोर्ट में चैलेंज कर दिया था। अधिवक्ता रितिका रानी ने इस पक्ष की ओर से दलील भी पेश की थी। तो अब ये मामला जो है ना, या यहाँ पे हाईकोर्ट ने जीता है, क्योंकि हाईकोर्ट ने इस बारे में बताया, जो भी यहाँ पे दलील पेश की थी या रितिका रानी, कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग की ओर से वकील कुणाल तिवारी ने इस मामले को लेकर कहा कि आयोग इस विवाद से जुड़े सारे पॉइंट पर सफाई दे चुका है कि जो स्कोर कार्ड और कट ऑफ विवाद पर हर बिंदु को नोटिफिकेशन के माध्यम से क्लियर भी कर दिया गया था। सत्रह जून, देखिए इस नोटिफिकेशन में क्या कहा गया था। इस नोटिफिकेशन में यही कहा गया था कि जो भी पचहत्तर दशमलव आठ का कट ऑफ था वो आपका दरोगा बहाली को लेकर था और एक सर्जेंट का यहाँ पोस्ट है उसको लेकर भी यहाँ पे कटअप निर्धारित किया गया था जो कि पचहत्तर था यहाँ पे। और इस मामले में ये पेज फंसा हुआ था और ये दो सौ अड़सठ अभ्यर्थी जो है इस पे केस किए कि उनका नाम नहीं आया। तो जो भी छात्र यहाँ पे अपना फॉर्म भरते समय ध्यान दिए होंगे, तीन पद थे यहाँ पे, काराधीक्षक, सर्जेंट और आपके बिहार दरोगा के लिए, तो इन तीनों के पद के अनुसार ही यहाँ पे ये कटअप अलग से निर्धारित किया गया था, जिसके चलते यहाँ पे 17 जून 2021 को मेरिट लिस्ट प्रकाशित किया गया था। उस मामले में जो याचिका दायर की गई थी उसको लेकर याचिकाकर्ताओं का मुख्य रूप से कहना था कि सामान्य वर्ग के वैसे अभ्यर्थी जो कि पचहत्तर दशमलव आठ फीसदी अंक को लाकर संयुक्त मुख्य परीक्षा में सफल घोषित किए गए थे, उन्हें सफल घोषित नहीं किया गया है क्योंकि फाइनल मेरिट लिस्ट पॉइंट एट फीसदी अंक घटा दिया गया था। तो यही मामला था यहाँ पे। और याचिकाकर्ताओं का कहना था कि इस तरह से भारत के संविधान के अनुच्छेद 14 का उल्लंघन होता है और फाइनल मेरिट लिस्ट का प्रकाशन मनमाने ढंग से किया गया है। हालाँकि पटना हाईकोर्ट ने इस सभी दलीलों को खारिज कर दिया। अब चयनित अभ्यर्थी को नियुक्ति का रास्ता यहाँ पे साफ है, यानी कि इनके अलावा जो भी चयनित अभ्यर्थी थे चौबीस सौ छियालीस पद के लिए उनका रास्ता क्लियर हो चुका है, इनकी अब ज्वाइनिंग जल्द ही आ जाएगी। तो अब आप अपनी तैयारी रखें, यहाँ पर कमर कस लीजिए, ट्रेनिंग पे जाना है, राजगीर आपका इंतजार कर रहा है। तो ये मामला तो यहाँ पे हाईकोर्ट ने क्लियर कर दिया है दोस्तों। बट आप जो छात्र यहाँ पे 2446 पद के अलावा 2213 पद का इंतजार कर रहे हैं रिजल्ट का, तो अब मैं आपको बता दूँ कि ठीक आपको 15 जनवरी से लेकर 20 या 28 जनवरी के बीच, मतलब कि 15 दिन ये कंप्लीट, मतलब लास्ट जनवरी का जो वीक है आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है, यहाँ पे आपका रिजल्ट आ सकता है। इस बार एग्जाम का जो पैटर्न था थोड़ा सा कठिन किया गया है, तो आप लोग इंतजार कीजिए यहाँ पर। जी हाँ, क्योंकि अब आपका जो बाईस सौ तेरह का रिजल्ट है उसका कट ऑफ किया जाएगा और इस पर भी कहीं यहाँ पे खेलना शुरू हो जाए कट ऑफ वाला और पटना हाई कोर्ट वाला। इसलिए आशा करते हैं और हमारे आयोग से भी आशा करते हैं कि कट ऑफ सोच समझ कर ही निर्धारित करेंगे। पेपर यहाँ पे आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन पूछे गए थे, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन जो कि सिलेबस में नहीं बताए गए टॉपिक हमें, और वहां से क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं, तो इस पर भी बात होगी, इस पर भी चर्चा आगे जरूर होगी। बट रिजल्ट आप लोग का अच्छा आया है और अब जो चौबीस सौ छियालीस पद के छात्र हैं इनका चयन होना है, ये आपके लिए खुशखबरी की बात है। तो यहाँ से बड़ी खबर निकल कर आ रही थी दोस्तों, यह पटना हाई कोर्ट ने रास्ता साफ किया है चौबीस सौ छियालीस पद के उन सभी अभ्यर्थियों के लिए जिनका कि रिजल्ट अभी तक रुका हुआ था ज्वाइनिंग को लेकर। अब जो है बाईस सौ तेरह पद का भी जो प्रोसेस है वो काफ़ी से तेजी से होगा। मेंस भी विद इन मार्च लास्ट में या अप्रैल के फर्स्ट वीक में या मिड में आपका एग्जाम ले लिया जाएगा। तो अपनी तैयारी को जोर दें और लग जाइए तैयारी में।
जो भी छात्र यहाँ पे तैयारी में है। बीपीएससी का सारा एग्जाम पोस्टपोन्ड होकर मार्च अप्रैल तक जा चुका है, तो वो अब उसके लिए भी समय मिल चुका है। पैटर्न बिल्कुल सेम है, जीके जीएस करंट अफेयर आपको वही सब पढ़ना है जो कि आपके सिलेबस बीपीएसएससी में है और बीपीएससी में है। तो आपकी तैयारी एक जैसी है किसी भी एग्जाम को लेकर। इसके अलावा बिहार में सिपाही भर्ती को लेकर भी बहुत सारे छात्र फॉर्म भरे हैं, तो उनकी तैयारी में भी वाई टी एजुकेशन हमारा लगा हुआ है, तो आप लोग शाम को पाँच बजे वहाँ जुड़िए। बाकी सारे अपडेट मैं बिहार दरोगा और बीपीएससी का देता रहूंगा अपने चैनल के माध्यम से। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जा सके। और आप लोग हमारे वाई टी एजुकेशन के वाई टी एजुकेशन का जो टेलीग्राम है उसे भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको क्यूजेस वगैरह मिलते रहेंगे, क्यूजेस वगैरह आपको कराते रहा जाएगा। उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या फिर आप सर्च कर लीजिएगा वाई टी एजुकेशन करके, यहाँ से सर्च कर सकते हैं। एक तो ये ग्रुप, ये आपका टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे पीडीएफ वगैरह आपको मिल जाएगा। और एक है ये ग्रुप आपका वाई टी एजुकेशन सड़सठवीं बीपीएससी और बिहार दरोगा फायरमैन के लिए यहाँ पे मॉक टेस्ट आपको कराए जाएंगे। ठीक है, तो जल्द से जल्द आपको ये क्यूजेस वगैरह शुरू हो जाएंगे यहाँ पे। उसके साथ साथ Education Key86 का भी ये टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा जॉब नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए। तो धन्यवाद मित्रों, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखेंगे अपना और अपने परिवार का।